हेलो दोस्तों, आज मेरे पास बनने के लिए आया सैमसंग कीपैड फ़ोन, जिसमें प्रॉब्लम यह है, कस्टमर का कहना है कि इसमें बैटरी आधा घंटे से ज़्यादा नहीं चलता है, नया से नया बैटरी लगा दो फुल करके, फिर भी आधे घंटे से नहीं ज़्यादा चलता है। ये देखिए सैमसंग का फ़ोन है। चलिए इसका हम मॉडल नंबर भी आपको दिखा देते हैं। ये देखिए इसका मॉडल नंबर है samsung b310e। तो चलिए देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है। पहले हम मल्टीमीटर को ले आ रहे हैं। ये आ गया हमारा मल्टीमीटर। ये देखिए बीप बजर रेंज के ऊपर है, इसको आप डायोड रेंज भी बोल सकते हैं, जो भी आप बोलें। ये देखिए प्लस प्लस पे लगा के और माइनस माइनस पे लगाने के बाद में ये देखिए साढ़े तीन सौ के करीब में आ रहा है। चलिए अब दूसरी तरफ से लगा के चेक कर लेते हैं। ये देखिए दोनों तरफ से भी तीन सौ के करीब में ही आ रहा है। इसका मतलब ये हाफ शॉर्ट है mobile, इसी वजह से बैटरी बैकअप नहीं दे रहा है। ये देख लीजिए आप। चलिए अब इसको हम ट्रेस कर लेते हैं। पहले नंबर इसका हम ये एक कैन निकाल दे रहे हैं। ये वीडियो मैंने पहले ही शूट कर लिया, उसके बाद में वॉइस दे रहा हूँ क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है हाफ शॉर्ट में। चलिए आपको एक बार और चेक करके दिखा देते हैं। ये देखिए दोनों तरफ से हम आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, चलिए एक एक करके हम ट्रेस करते हैं। सबसे पहले जो ज़्यादा कंडीशन आता है हाफ शॉर्ट का, तो ये बैटरी के कनेक्टर के पास से ही आता है। इन फ़ोनों में सबसे ज़्यादा शॉर्टिंग का प्रॉब्लम इसी बैटरी के कनेक्टर के आसपास से ही आता है, सबसे ज़्यादा इसी कैपेसिटर से आता है। तो चलिए हम पहले इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए इस पर भी दिखा रहा है शॉर्टिंग। तो एक काम करते हैं, इसको हम रिमूव कर देते हैं। बहुत से फ़ोनों में ऐसा हुआ कि इसको रिमूव करने के बाद शॉर्टिंग हट गया है। अब हम चेक कर लेते हैं इसको। साढ़े तीन सौ, ये देखिए पाँच सौ पहुंच गया। इसका मतलब ये कैपेसिटर शॉर्ट था। फिर भी हमारे mobile में अभी भी शॉर्टिंग है, लेकिन इससे भी शॉर्टिंग था। ये देखिए छः सौ साढ़े छः सौ के करीब में आ रहा है। ये कैपेसिटर शॉर्ट है या लीकेज है, आप जो भी बोलना चाहे बोल सकते हैं। चलिए हम और भी चेक कर लेते हैं। अभी भी इसमें पूरा शॉर्टिंग नहीं गया है, देख लीजिए आप जैसा कि। तो आगे हम ट्रेसिंग करते हैं। कुछ जगह पे हमने वीडियो कट कर दिया क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया था। तो सीधा हम आपको ट्रेस करके दिखा देते हैं।
हमने इसको बहुत ज़्यादा ट्रेस किया है, उसके बाद में इस यहाँ पहुँच गए हैं। अब चलिए आगे ट्रेस करते हैं। यहाँ तक तो नहीं मिला अभी तक कोई शॉर्टिंग। हम क्या करते हैं, शोल्डर से अपने कैपेसिटर का जिस पे भी शक होता है कि ये शॉर्ट हो सकता है, उसका एक टांग को हम शोल्डर सोल्डरिंग आयरन से उसको रिमूव कर देते हैं। उसके बाद में चेक कर लेते हैं, फिर दूसरा चेक कर लेते हैं इसी तरीके से। तो ये देखिए यहाँ पे शॉर्टिंग दिखा रहा है, तो इसको भी हम एक बार चेक कर लेते हैं। क्या करेंगे, हम सोल्डरिंग आयरन से इसको एक टांग को इसका जो है सोल्डरिंग आयरन से इसको रिमूव कर देंगे, मतलब उठा देंगे। उसके बाद में चेक कर लेंगे, अगर उससे शॉर्टिंग नहीं होगा तो उसको फिर से वैसे ही लगा देंगे। ये देखिए ऐसे हम इसको रिमूव कर देंगे, मतलब एक टांग को इसके। हम ऐसे ही चेक करते हैं, हम ब्लोअर मशीन से नहीं निकालते हैं कैपेसिटर को। चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए, इसका मतलब ये कैपेसिटर भी शॉर्ट था। ये देखिए हमारा एकदम ओके हो गया फ़ोन। ये कैपेसिटर से ही शॉर्ट था। ये देखिए दो कैपेसिटर से हमारा शॉर्ट था जो इतना ज़्यादा शॉर्टिंग आ रहा था। ये देख लीजिए, ये वाला कैपेसिटर है, इसका मैंने एक टांग को मतलब सोल्डरिंग आयरन से उठा दिया है। ये कनेक्ट नहीं है दोनों पार्ट, एक पार्ट कनेक्ट है एक पार्ट नहीं कनेक्ट है। चलिए इसको क्लीन कर देते हैं। क्लीन कर दिया हमने, आपको नज़दीक से दिखा दे रहे हैं। ये देखिए ये वाला कैपेसिटर था, ये क्रिस्टल के बगल में है। ये देखिए यही वाला है। तो चलिए इसको हम पूरा ही निकाल देंगे अब, क्योंकि स्टार्टिंग तो हमारा मिल गया है। इसको हमने निकाल दिया, ये चिमटी से इसको पकड़ ले रहे हैं। इसके बाद आपको चेक करके इसको दिखा दे रहे हैं हम। चलिए इसको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाते हैं आपको। ये देखिए कैपेसिटर में कोई रीडिंग नहीं आना चाहिए, ऑयल आना चाहिए। इसमें देखिए ग्यारह सौ साढ़े ग्यारह सौ के करीब में रीडिंग आ रहा है। दोनों तरफ से चेक कर लेंगे। ये देखिए साढ़े ग्यारह सौ की रीडिंग आ रहा है। इसका मतलब ये कैपेसिटर लीकेज था या शॉर्ट था, आप जो भी कहना चाहें कह सकते हैं। चलिए दूसरा वाला चेक कर लेते हैं। ऑयल आ रहा है, ये नहीं है, शायद ये नहीं है कैपेसिटर, ये नहीं है। चलिए इसको हटा दे रहे हैं। इसके बगल वाला है, ये वाला है।
अभी सही से कनेक्ट नहीं हो रहा है। ये देखिए, ये देखिए साढ़े छः सौ के करीब में आ रहा है। ये दो कैपेसिटर शॉर्ट थे, इसी वजह से ये फ़ोन बैटरी बैकअप नहीं दे रहा था। चलिए फटाफट फ़ोन को हम असेंबल कर लेते हैं, उसके बाद में हम चेक करेंगे। ये दोनों कैपेसिटर था। चलिए इसको हटा दे रहे हैं। अब फटाफट फ़ोन को अपने असेंबल कर दे रहे हैं, फिर हम आपको चेक कराते हैं। फ़ोन हमारा बंद तो नहीं हुआ है, ये सेट हमारा ऑन था लेकिन बैटरी बैकअप ही नहीं दे रहा था। चलिए एक बार फिर से रीडिंग आपको दिखा दे रहे हैं। ये देख लीजिए, बिल्कुल ही ओके कंडीशन हो गया इसका। चलिए फटाफट सेट को असेंबल कर लेते हैं, उसके बाद आपको चेक करा देते हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए वीडियो को। अगर आपको इस चैनल से हेल्प मिला हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बहुत ही कृपा होगी आपकी। ये देखिए सेट हमारा ऑन हो गया, ये डिस्प्ले उनका टूटा हुआ है, फिर भी ये चला रहे हैं, उनको उससे क्या करना है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।